नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको धर्मराज जी की कृपा की बहुत ही सुंदर कहानी सुनाने जा रहा हूं। सुंदरपुर नाम का एक गांव था। उस गांव में शंभू नाम का एक व्यक्ति रहता था। वह बहुत सीधा साधा और धार्मिक प्रवृत्ति का इंसान था। उसके घर में उसकी पत्नी मिताली और चार बच्चे थे। उसकी आर्थिक स्थिति बहुत खराब थी। उसका एवं उसके परिवार का गुजारा बहुत ही मुश्किल से हो रहा था। उसके पास दो भैंसें थी। एक दिन की बात है, उसकी पत्नी मिताली ने उससे कहा, क्यों ना हम एक भैंस को बेच दें, हमारे पास कुछ पैसे आ जाएंगे जिससे हमारा कुछ दिनों का गुजारा हो जाएगा। शंभू ने कहा, ठीक है। अगले दिन शंभू एक भैंस को बेचने के लिए घर से निकल गया। कुछ दूर जाने के बाद रास्ते में एक आदमी मिला जो अपना घोड़ा बेचने जा रहा था। वह बोला, ही भले आदमी, क्यों ना हम अपने जानवरों की अदला बदली कर लें। तुम मेरा घोड़ा ले लो और मैं तुम्हारी भैंस ले लेता हूं। मुझे भैंस की बहुत जरूरत है। शंभू को उस पर दया आ गई। उसने अपनी भैंस को दे दिया और उसका घोड़ा ले लिया। शंभू घोड़ा लेकर कुछ दूर चला ही था कि उसे पता चला कि घोड़ा तो अंधा था। शंभू उसे लेकर जा रहा था। थोड़ी देर चलने के बाद उसे एक और आदमी मिल गया। उसके पास एक गाय थी। घोड़ा देखकर वह आदमी बोला, भाई मेरी गाय बहुत सीधी है और खूब दूध देती है। तुम मेरी गाय ले लो और मुझे तुम अपनी घोड़ा दे दो। मुझे घोड़े की बहुत जरूरत है। शंभू को उस पर भी दया आ गई और उसने अपना घोड़ा दे दिया और उसकी गाय ले ली। कुछ दूर जाने के बाद पता चला कि गाय तो लंगड़ी है। शंभू उसे भी लेकर चल पड़ा। थोड़ी देर जाने पर उसे एक और आदमी मिला। उसके पास बकरी थी। उस आदमी ने पूछा, कहां जा रही हो? भाई शंभू ने बताया, मैं इस लंगड़ी गाय को बेचने जा रहा हूं। वो आदमी बोला, भाई मुझे इस गाय की बहुत जरूरत है, क्या आप मुझे यह गाय दे सकती हूं? इसके बदले मैं आपको अपनी बकरी दे दूंगा। शंभू ने उसे अपनी गाय दे दिया और उसकी बकरी ने लिया। थोड़ी देर चलने के बाद उसे पता चला कि बकरी तो बीमार है ही। शंभू बाजार पहुंच गया। शंभू को बड़ी जोर से भूख लगी थी। समूह ने बकरी को पांच रुपए में बेचकर उन पैसों से वह खाना खरीद लिया। कुछ दूर उसे एक पेड्डी दिखा। उसने सोचा कि यहां पर शांति से बैठकर खा लेता हूं, फिर वापस घर जाऊंगा। शंभू पेड्डी के नीचे गया तो वहां पर एक बूढ़ा आदमी आ गया और उसने बोला, बेटा मुझे बहुत भूख लगी है, क्या मुझे अपना खाना दे सकते हो? उस बूढ़े आदमी को देखकर शंभू को उस पर दया आ गई और उसे अपना खाना दे दिया और खाली पेट घर लौट गया। शंभू को देखकर उसकी पत्नी मिताली बोली, भैंस बेचने पर कितने पैसे मिले? शंभू ने उसे सारी घटना सुनाई। सब सुनने के बाद मिताली बोली, आपने बहुत अच्छा किया, अपना हाथ मुंह धो लीजिए, मैं आपके लिए खाना लगा देती हूं। खाना खाकर आप सो जाइए, आप बहुत थक गए हैं। खाना खाकर सब सो गए। अगले दिन जब शंभू ने अपना दरवाजा खोला तो वह हैरान रह गया। उसने अपनी पत्नी मिताली को जोर जोर से आवाज लगाने लगा, आवाज सुनकर मिताली भी दौड़ती हुई बाहर आई। वह भी देखकर हैरान हो गई। उसके दरवाजे पर वह सारे जानवर थे जो शंभू को रास्ते में मिले थे। सभी जानवर सही सलामत थे। शंभू और मिताली को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि ऐसा कैसे हुआ। तभी एक चमत्कार हुआ। धर्मराज जी अदृश्य रूप में वहां प्रकट हुए और बोले, शंभू, तुम इतने गरीब थे, फिर भी तुमने अच्छाई का रास्ता नहीं छोड़ा और गरीबी में भी तुमने दूसरों की सेवा करते रहे और मिताली तुमने गरीबी में भी नित्य नियम निभाया। यह उसी का फल है। शंभू और मिताली हाथ जोड़कर भगवान से बोली, प्रभु, हम सब आपका दर्शन करना चाहते हैं। तब धर्मराज जी ने कहा, अभी मैं तुम्हें दर्शन नहीं दे सकता। सही समय आने पर तुम दोनों को मैं दर्शन दूंगा। इतना कहकर धर्मराज जी चले गए। धर्मराज जी अपने सभी भक्तों पर अपनी कृपा बनाए रखना। जय हो धर्मराज जी की।